लेते हैं। धोती कुर्ता बनाने के लिए सबसे पहले देखिए हमें ऐसे दो पीस कट करने हैं। हाँ, यहाँ पर हमने चौकोर पीस कट किए हैं जिसकी चौड़ाई है चार इंच और लंबाई भी है चार इंच। सेम मेज़रमेंट का ये वाला पीस है। दोनों हमने इक्वल मेज़रमेंट के पीस कट किए हैं चार बाई चार इंच के। और सेम मेज़रमेंट का ही हम अस्तर का कपड़ा कट करेंगे। देखिए चार बाई चार इंच का। तो इसी तरह से हमने दो पीस अस्तर के भी कट किए हैं। अब हम इन अस्तर के पीस को देखिए, ये सीधी साइड है, इसके ऊपर ऐसे रख देंगे और ऐसे रखने के बाद हम इसके दो कॉर्नर पर ऐसे सिलाई लगा देंगे। ये इधर से ऐसे और इसमें भी दो कॉर्नर पर सिलाई लगाएँगे, इधर से ले जाकर इधर से। दोनों पीस को स्टिच करने के बाद अब हम इसको देखिए यहाँ से ऐसे पलट लेंगे, इसको यहाँ से सीधा करेंगे और ये कॉर्नर किसी नुकीली चीज़ की हेल्प से या ऐसे उंगली से भी सेट हो जाएगा। इस तरह से देखिए हम ऐसे करेंगे और आप चाहें तो इसको आयरन से सेट कर सकते हैं। और दोनों पीस को पलटने के बाद देखिए हम इसके ऊपर यहाँ पर किनारे पर लेस लगाएँगे। तो आप या तो लेस लगा सकते हैं या आपके पास गोटा हो तो आप गोटा भी लगा सकते हैं। तो यहाँ से देखिए इस तरह से हम ऐसे लेस लगाना शुरू करेंगे और यहाँ से लगाते हुए जहाँ पर हमने दोनों साइड जो हमने ज्वाइन की है, सिलाई लगाई है, दोनों साइड पर हम इस तरह से इस लेस को लगाएँगे, इस वाले पीस पर भी और इस वाले पीस पर भी। दोनों पीस पर लेस अटैच करने के बाद अब हमें देखिए यहाँ से गोलाई करनी है। तो यहाँ से लगभग हम देखिए आधा इंच पर मार्क करेंगे इस तरह से और यहाँ से इसकी ऐसे गोलाई कर देंगे मिलाकर। और गोलाई करने के बाद इसकी हम कटिंग कर देंगे, जो ऊपर एक्स्ट्रा ये, ये कोना निकला हुआ है इसकी हम कटिंग करेंगे और यहाँ पर पहले एक कच्ची सिलाई कर लेंगे। तो दोनों पीस पर इसी तरह से करेंगे। यहाँ पर देखिए हमने सिलाई को लगा लिया और ऊपर ये जो वाला मार्क लगाया था हमने, इस मार्क से पे से इसको हम ऐसे देखिए कट कर देंगे। तो ये इस तरह से गोलाई आ जाएगी। दोनों पीसीस को हम इसी तरह से करेंगे। और अब इसके बाद हमें इसमें प्लेट्स बनानी है, तो मैं बताती हूँ आपको प्लेट्स कैसे बनाएँगे। देखिए ये पीस है, हम पहले इसके सेंटर में एक ऐसे देखिए यहाँ पर कट लगा लेंगे। दोनों पीस में हम इसी तरह कट लगाएँगे जिससे कि हमें पता रहेगा कि ये बिल्कुल सेंटर है और प्लेट्स दोनों तरफ बराबर लगेंगी। कट लगाने के बाद अब देखिए एक साइड से तो हमें यहाँ से इस तरह से प्लेट्स उठाकर इस कट के बीच में ऐसे रखनी है और फिर दूसरी प्लेट्स करनी है और इसको भी दूसरी प्लेट को भी ऐसे करेंगे। अब हमने ये प्लेट इधर की साइड लगाई है और इधर से हम ऐसे इधर की साइड प्लेट लगाएँगे और इसको भी यहाँ सेंटर में हम यहाँ पर देखिए कट के पास ले जाएँगे इस तरह से। एक प्लेट हमने ये लगाई और एक प्लेट हम यहाँ पर इस तरह से देखिए ऐसे लगा देंगे।
और इसको ऐसे सेट करके आप चाहें तो यहाँ पर ऑल पिन लगा सकते हैं और इसके ऊपर हम यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। तो जैसे हमने इसको किया है, सेम ऐसे ही इस पीस को भी रेडी करेंगे। इस तरह से देखिए सिलाई लगाने के बाद अब थोड़ा थोड़ा पोर्शन ये ऊपर की साइड एक्स्ट्रा निकला है, इसको हम यहाँ से कट करके इक्वल करेंगे। इस तरह से दोनों को देखिए ऐसे। और करने के बाद अब हम इन दोनों पीस को लेंगे और देखिए यहाँ से एक के ऊपर एक इस तरह से रखेंगे और इस तरह से रखने के बाद हम यहाँ से लगभग एक इंच की दूरी पर ऐसे सिलाई लगाएँगे। अब सिलाई लगाने के बाद फिर हम इसका नेफा लगाएँगे। अब देखिए प्लेट्स लगाने के बाद इसको हमने यहाँ से स्टिच किया है और इसके बाद हम इसकी कमर मेज़र करेंगे तो यहाँ पर देखिए इसकी कमर है सवा चार इंच। और अगर आपको थोड़ी सी ज़्यादा कमर रखनी है तो आप इन प्लेट्स को थोड़ा खुला खुला करके तब इसके ऊपर सिलाई लगा सकते हैं। तो आप laddu gopal ji की कमर का नाप ले लें, फिर उसके अकॉर्डिंग इन प्लेट्स को लगाएँ। अब देखिए हमें नेफा लगाने के लिए एक पट्टी कट की है हमने, इससे देखिए थोड़ी सी एक्स्ट्रा कट की है और इसकी चौड़ाई है यहाँ पर ढाई इंच। अब हम इसको देखिए ऐसे मोड़ देंगे और मोड़ने के बाद यहाँ से एक बार ऐसे करेंगे, मोड़ेंगे और उल्टी साइड से इसके ऊपर रखकर पूरी पट्टी पर सिलाई लगा देंगे। पट्टी को सिलने के बाद हम डोरी लेंगे और यहाँ देखिए सीधी साइड ऐसे डोरी रखेंगे और यहाँ से इसको हम ऐसे करते हुए इस नेफे पर सिलाई लगा लेंगे। और आप इसमें अगर डोरी नहीं डालना चाहते तो डोरी मत लगाइए आप, इसको पहले ऐसे सिल लें और सिलने के बाद इस पर आप यहाँ पर ऐसे टिच बटन भी लगा सकते हैं। तो वो आपकी मर्ज़ी है, लेकिन यहाँ पर मैं इसमें डोरी लगाऊँगी। तो डोरी लगाने के बाद हम इसको यहाँ से ऐसे सिल देंगे। और इसके बाद अब हम चोली बनाएँगे। तो चोली बनाने के लिए यहाँ पर देखिए मैंने एक पट्टी और कट की है और इसकी चौड़ाई है ढाई इंच और इसकी लंबाई है नौ इंच। अब हम ये देखिए इसको ऐसे डबल मोड़ देंगे एक बार और मोड़ने के बाद इस पट्टी को फिर हम यहाँ देखिए सेंटर में लेकर आएँगे और सेंटर में लेकर आने के बाद इसके ऊपर एक सिलाई लगा देंगे। इस पट्टी को सिलने के बाद अब देखिए हमें इसके ऊपर लेस लगानी है तो सेंटर में जहाँ पर देखिए हमने ये सिलाई की है, इसके ऊपर हम इस लेस को ऐसे अटैच कर देंगे और इसको सिलने के बाद इस पट्टी को बीच में से कट कर देंगे। पट्टी को कट करने के बाद देखिए एक दूसरी के ऊपर हम इसको ऐसे रखेंगे और यहाँ पर पहले एक सिलाई कर लेंगे और सिलाई करने के बाद फिर इस ड्रेस को लेंगे हम कान्हा जी की धोती को और इसके सेंटर में यहाँ पर रखकर इस तरह से यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह से ये हमारी ड्रेस बन करके बिल्कुल तैयार हो जाएगी। तो देखिए फ्रेंड्स, आज की हमारी ड्रेस बन करके बिल्कुल तैयार हो गई है। कान्हा जी की धोती कुर्ता ड्रेस बहुत ही प्यारी ड्रेस बनी है और बहुत ही कम समय में बन जाती है ये धोती कुर्ता ड्रेस। तो फ्रेंड्स, आप एक बार इस ड्रेस को ज़रूर ट्राई करिए और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपकी ड्रेस कैसी बनी। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। फिर मिलते हैं नई वीडियो में कुछ नया लेकर, तब तक के लिए राधे राधे।